नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों अभी आपके जो 15 से 18 दिसंबर के मध्य RRB MI यानी Ministerial and Isolated Category का एग्जाम हुआ है 2020 में, तो टोटल यहाँ पर चार दिन में जो एग्जाम चला है तो छः में से पाँच शिफ्टों के हूबहू एग्जैक्ट जीके सवाल मिल चुके हैं। तो इस वीडियो में पंद्रह दिसंबर के फर्स्ट प्लस सेकंड शिफ्ट, सोलह दिसंबर के सेकंड शिफ्ट और सत्रह दिसंबर के प्रथम प्लस द्वितीय पारी में पूछे गए टोटल यहाँ पर 110 जीके के सवाल कवर करने वाले हैं। और मैं आपको प्रूफ के लिए बता दूं, जो भी कैंडिडेट ने मेरे को एडमिट कार्ड सहित क्वेश्चंस भेजे हैं उनको ही शामिल किया। देखिए 17 दिसंबर के इनका एग्जाम था सेकंड शिफ्ट का, तो सभी अलग अलग कैटेगरी यहाँ पर एग्जाम हुए हैं। इनका 17 दिसंबर का फर्स्ट शिफ्ट का था। फिर यहाँ पर बात करें 16 दिसंबर का, तो ये आप प्रूफ भी देख सकते हो। और यहाँ पर टोटल इस वीडियो में 110 जीके के सवाल हैं। 15 16 दिसंबर के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस नहीं मिले। इसकी PDF फाइल देखिए 110 क्वेश्चंस की टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हो जाएगी, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जिन भी कैंडिडेट ने ज्वाइन नहीं किया जरूर कर देना। जो भी अपडेट आपको सबसे पहले मिलता है वहाँ पर वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अनअकैडमी पर जो फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहे हैं 2021-22 के लिए, वो 21 दिसंबर से हो रहे हैं। और यहाँ पर आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी ये है कि 31 दिसंबर से आप पहले एनरोल कर लेंगे तो फ़ी में वृद्धि नहीं होगी, क्योंकि 31 दिसंबर के बाद जो भी प्लस सब्सक्रिप्शन के कोर्स हैं उनकी फ़ी बढ़ा दी जाएगी। तो यहाँ पर ये मौका आप लाभ उठा सकते हो और इसमें आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। और साथ ही साथ यदि आप TTG के कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो दस परसेंटेज का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो ये इकतीस दिसंबर तक ऑफर है, उसके बाद फ़ी बढ़ा दी जाएगी। तो इक्कीस दिसंबर से जो भी नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं उनका ज़रूर आप लाभ उठाइएगा। जैसे कि टॉप एजुकेटर आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर पढ़ने का मौका मिलेगा। अभिनय शर्मा सर हैं, पवन राव हैं, प्रतियोगिता मंत्रा हैं, रानी सिंह मैम है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है वहाँ से आप एनरोल कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर बात करें फ़ी की, तो एसएससी के जो भी एग्जाम्स हैं उसमें बारह मंथ की फ़ी है छः हज़ार रुपये। यदि आप TTG के कूपन कोड अप्लाई करते हो तो आपके दस परसेंटेज का डिस्काउंट होकर ये पाँच हज़ार चार सौ में हो जाएगी। तो ध्यान रखना इकतीस दिसंबर से पहले एनरोल कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं पंद्रह दिसंबर में जो एग्जाम हुआ था जूनियर स्टेनोग्राफर का, तो प्रथम पारी में पूछे गए सवाल। उसके बाद देखेंगे पंद्रह दिसंबर सेकंड सेट, फिर सोलह दिसंबर और लास्ट में सत्रह दिसंबर के क्वेश्चन। इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल क्वेश्चन है वो सेंड किए हैं टेलीग्राम पर। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के सवाल सेंड कर सकते हो। इसके लिए आपको टेलीग्राम से जोड़ना होगा। पहला सवाल देखिएगा, 2023 में जो एएफसी एशियन कप्स होने वाला है वो कहां पर आयोजित होगा? तो दोस्तों जो ये फुटबॉल टूर्नामेंट है एएफसी एशियन कप 2023 में, ये चाइना में होगा। अट्ठारहवां एडिशन है ये एएफसी एशियन कप का। इससे पहले 2019 में ये टूर्नामेंट हुआ था संयुक्त अरब अमीरात में, जिसमें चैंपियन टीम रही थी कतर। सबसे ज़्यादा जो सक्सेसफुल टीम रह चुकी है एएफसी एशियन कैम्प जो कप है उसमें जापान चार टाइटल अपने नाम कर चुकी है। तो ये इंटरनेशनल एसोसिएशन फुटबॉल टूर्नामेंट है जो कि एशियन फुटबॉल कॉम्पिटिशन के द्वारा आयोजित किया जाता है। अगला सवाल देखिएगा, कठोर जल को सॉफ्ट वाटर बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो कठोर जल है उसको सॉफ्ट बनाने के लिए उसमें वॉशिंग सोडा यानी N A two C O three dot ten H two O, ये वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला हो जाएगा, इसको मिलाया जाता है कठोर जल में उसको सॉफ्ट करने के लिए, तो ऑप्शन आपके N A two C O three A correct हो जाएगा। एल नीनो किस प्रकार की धारा है? एल नीनो की बात करें तो ये गर्म जल धारा है जिसके आगमन पर सागरीय जल का तापमान सामान्य से तीन से चार डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है। एल नीनो जो गर्म जल धारा है वहाँ से समुद्र का तापमान बढ़ जाता है। और ये किस महासागर में है? तो प्रशांत महासागर में है। अन्य में गर्म जल धाराओं की बात करूँ आने वाले एग्जाम्स के लिए तो उसमें आपके अलास्का हो जाएगी, दक्षिण विषुवत है, उत्तरी विषुवत है, एटलिंज है, फ्लोरिडा है, गल्फ स्ट्रीम है, इरमिंजर जलधारा है, मोजाम्बिक जलधारा, अगुलहास, ब्राजील, ये सभी गर्म जलधाराएं हैं। अगला सवाल देखिए, which is network topology, इसमें कंप्यूटर के भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो कंप्यूटर के क्वेश्चन में यहाँ पर एक सवाल है, नेटवर्क टोपोलॉजी क्या है? तो ऑप्शन था बस जो करेक्ट हो जाएगा। प्रमुख जो नेटवर्क टोपोलॉजी की बात करूँ तो उसमें मैश टोपोलॉजी है, स्टार है, बस हो गई, हाइब्रिड हो गई, रिंग टोपोलॉजी। नेक्स्ट हम देखिए, ओडिशा में गहीर माता बीच किस हेतु प्रसिद्ध है? तो ओडिशा में जो गहीर माता बीच है वो ओलिव रिडले सी टर्टल्स यानी जो ओलिव रिडले कछुए हैं उनके लिए दुनिया का सबसे बड़ा ये नेस्ट बनाने वाला समुद्री तट है। और ये जो गहीर माता मरीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहीं पर ये बीच बना हुआ है। अगला सवाल देखिएगा, जस्तीकरण या जो गैल्वेनीकरण है उसकी प्रक्रिया में लोहे पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो गैल्वेनी गैल्वेनीकरण है उसकी प्रक्रिया में जो लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर जिंक या फिर जस्ता की परत है वो चढ़ाई जाती है, जिसे कहा जाता है गैल्वेनीकरण। अगला सवाल, डिप्रेस्ड क्लास सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो डिप्रेस्ड क्लास सोसाइटी की बात करूं तो इसकी स्थापना की थी विट्ठल रामजी शिंदे ने और जो 1906 में की गई थी। यदि सवाल इस प्रकार आ जाए कि all India depressed class association की स्थापना तो हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी 8 अगस्त 1930 को नागपुर में। आपके पूछा गया था डिप्रेस्ड क्लास सोसाइटी की जो कि की थी महर्षि विट्ठल रामजी शिंदे। नेक्स्ट वन यहाँ पर किसकी ऐसा यूनिट बल की ऐसा यूनिट के समान होती है? तो आपको पता होना चाहिए जो वेट रहता है, भार है, भार की जो ऐसा यूनिट है वो न्यूटन है, जैसे कि बल की होती है। यूआरएल की फुल फॉर्म पूछिए तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, बहुत से कैंडिडेट यहाँ पर यूनिफॉर्म यूनिवर्सल कर देते हैं, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर न होकर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। मोमेंटम का एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो मोमेंटम यानी आपके संवेग का सवाल, संवेग का मतलब संहति गुणा वेग, यानी संवेग द्रव्यमान गुणा वेग हो जाएगा किलोग्राम मीटर पर सेकंड इसकी एसआई यूनिट। स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू की गई नीति है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जमींदारों के बीच में। आगे एक शिफ्ट में यह भी पूछा गया है कि स्थायी बंदोबस्त जो व्यवस्था है ये किन के मध्य लागू हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जमींदारों के मध्य कर वसूलने से संबंधित एक स्थायी व्यवस्था हेतु समझौता हुआ था, जिसे बंगाल में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को लागू की गई थी।
अगला सवाल देखिए, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट यानी जो असहयोग आंदोलन है उसकी शुरुआत किन के द्वारा और कब की गई है? तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई थी 1920 को, 5 सितंबर 1920 को महात्मा गांधी के द्वारा। कौन से कांग्रेस अधिवेशन के बाद ये प्रस्ताव पारित हुआ था असहयोग आंदोलन का? यहाँ से सवाल पूछा जाता है तो असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 4 सितंबर 1920 को प्रस्ताव पारित हुआ था। महात्मा गांधी जी ने इसकी शुरुआत की थी। अगला सवाल देखिए यहाँ पर बीसीडी की फुल फॉर्म आपको पूछिए तो बाइनरी कोडेड डेसिमल हो जाएगा। संवाद कौमुदी समाचार पत्र के संपादक कौन है? तो संवाद कौमुदी समाचार पत्र हैं, उनके संपादक पूछा है तो राजा राममोहन राय करेक्ट हो जाएगा। 1819 में इन्होंने कोलकाता से प्रकाशित एक बंगाली साप्ताहिक समाचार पत्र ये उन्होंने पब्लिश किया था, संवाद कौमुदी। किसने? राजा राममोहन राय ने, और इसमें सती प्रथा की समाप्ति के लिए अभियान चलाया गया था। नेक्स्ट देखिए, कर्क रेखा से गुजरने वाले राज्य कौन से हैं? तो कर्क रेखा से गुजरने वाले 8 राज्य हैं भारत के, और इसमें आप ट्रिक से याद कर सकते हो, मित्र पर गमसा झार यानी मिजोरम हो जाएगा, त्रिपुरा हो जाएगा, और फिर पश्चिम बंगाल है, राजस्थान है, गुजरात है, और फिर यहाँ पर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। तो ये आपकी ट्रिक है, मित्र पर गमछा झार यानी टोटल 8 राज्य गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से गुजरती है cancer line. First generation computer की लैंग्वेज आपको पूछी थी तो मशीनी भाषा थी उसमें प्रथम जनरेशन के जो कंप्यूटर जिसमें वैक्यूम ट्यूब प्रयोग किया जाता है। और सेकेंड जनरेशन के कंप्यूटर में कौन सी भाषा है तो वो असेंबली कोड भाषा हो जाएगी। और थर्ड जनरेशन कंप्यूटर में हाई लेवल लैंग्वेज, फिर आपकी फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर में हो जाएगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लैंग्वेज। अगला सवाल देखिए, वे परमाणु जिनके परमाणु द्रव्यमान तो समान होते हैं लेकिन परमाणु क्रमांक अलग अलग होते हैं तो ऐसे कहलाते हैं आइसोबार, समभारिक हैं। इसका उल्टा परमाणु क्रमांक समान और द्रव्यमान है अलग अलग होते हैं तो वो आपकी आइसोटॉप सम स्थानिक हो जाते हैं। बैंक का रेगुलेशन कौन करता है? तो बैंक है वो रेगुलेट की जाती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, जो उनका एक्ट है, ये सवाल में पूछा गया आरबीआई की कौन सा एक्ट है तो वो 1934। रोड पर गाड़ी में यात्रा करते समय मोड़ या फिर कर्व आने पर यात्री वन साइड है वो टर्न कर जाता है, ये न्यूटन का जड़त्व का नियम है, गति का प्रथम नियम है। अगला सवाल देखिएगा, रॉ मटेरियल कच्चे माल से जो वस्तुएं बनाई जाती हैं वह अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र को संबंध करता है? सवाल यदि ये है कि रॉ मटेरियल तो प्राइमरी सेक्टर है और रॉ मटेरियल को कन्वर्ट किया जा रहा है वस्तुएं बनाने में तो वो किया जाएगा दोस्तों सेकेंडरी सेक्टर है। जो विनिर्माण उद्योग रहता है रॉ मटेरियल का जिसमें यूज होता है वो इंडस्ट्री है, विनिर्माण उद्योग है, द्वितीयक सेक्टर हो जाएगा। इसका आंसर ये इस टाइप से पूछा गया है। और मैं बाकी इसके बाद बात करूं सर्विस सेक्टर की तो वो आपके टर्सरी सेक्टर हो जाएगा जिसमें परिवहन हो गया, संचार, बैंकिंग, बीमा, भंडारण, व्यापार ये इत्यादि रहते हैं। गर्म या ठंडे जल में क्या विलय नहीं होता है ये आपके पूछा है, तो गर्म या ठंडे जल में तो इसमें से हो जाएगा आपके यहाँ पर जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जिंक करेक्ट हो जाएगा। बाकी मैं एल्यूमिनियम की बात करूँ, आयरन है, जिंक है, ये किसी भी पानी के साथ चाहे गर्म हो या फिर ठंडा हो उसमें रिएक्शन नहीं देते हैं, तो इसमें जिंक था जो करेक्ट था। दिल्ली में लाल किले में आज़ादी के भूले बिसरे दीवानों की याद में एक संग्रहालय बनवाया गया, उसका नाम पूछा आपको तो दिल्ली के लाल किले में जो संग्रहालय बना है 6 मार्च 2019 को, उसका नाम है आज़ादी के दीवाने संग्रहालय, जो कि पांचवा संग्रहालय है लाल किले में। इससे पहले लाल किले में अठारह सौ सत्तावन प्रथम स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय वहाँ पर है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस म्यूजियम भी है, आईने संग्रहालय है, याद ए जलिया भी लाल किले में। और जो पांचवा बना है 6 मार्च 19 को आज़ादी के दीवाने संग्रहालय। और अगला सवाल देखिएगा, कौन सी metro waste to energy power से चलने वाली भारत का प्रथम प्रोजेक्ट है? तो ये मेट्रो प्रोजेक्ट है दिल्ली मेट्रो रेलवे कॉरपोरेशन। तो दिल्ली मेट्रो है जो कि जो अपशिष्ट हैं उनसे ऊर्जा प्राप्त करके चलने वाली मेट्रो है, वेस्ट टू एनर्जी पावर पर आधारित है, वो है दिल्ली मेट्रो। अगला सवाल देखिए, किस रोग का वैक्सीन नहीं लगाया जाता? तो ऑप्शन पर आधारित है, ऑप्शन पर आपकी एलिफेंट जो हाथी पांव है वो भी था, तो ये करेक्ट हो जाएगा, इसका वैक्सीन नहीं है। बाकी यहाँ पर ये स्टूडेंट ने बताया है मम्स था, मीजल्स था, टीबी था, इन सभी का वैक्सीन है। और टीबी का जो वैक्सीन है वो बीसीजी है। और ये दोस्तों टीबी का वैक्सीन बीसीजी, इसकी फुल फॉर्म बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है, तो बेसिल कैलमेट ग्यूरिन हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगर कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से गिरती है तो उसकी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा में क्या चेंजेस आता है? तो स्वतंत्र रूप से गिरने पर किसी भी वस्तु की जो स्थितिज ऊर्जा है वो धीरे धीरे गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाती है। मतलब जो गतिज ऊर्जा है वो तो बढ़ेगी, जो भी ऑब्जेक्ट है फ्रीली गिरता है ग्राउंड पर तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी घट जाएगी, जो उसकी स्थितिज ऊर्जा है वो डिक्रीज होगी और काइनेटिक एनर्जी है वो बढ़ जाएगी। नेक्स्ट वन देखिए, in which mineral thorium present maximum in Kerala. तो किसमें है वो थोरियम केरला में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो वो है मोनोजाइट सैंड। तो मोनोजाइट सैंड है उसमें पाया जाता है थोरियम, जो कि केरला में सबसे ज़्यादा मोनोजाइट सैंड के अंदर थोरियम पाया जाता है। और सेकंड थोरियम पाया जाता है झारखंड में, यूरेनियम सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश है। बाकी जो ये मैंगनीज है, क्रोमाइट, निकल, बॉक्साइट सबसे ज़्यादा उड़ीसा में पाया जाता है। एक सवाल ये भी पूछा जाता है बहुत बार एग्जाम में, केरल के समुद्री तट पर कौन सा परमाणु खनिज पाया जाता है? जो मोनोजाइट सैंड है उसमें जो पाया जाता है थोरियम, वही यहाँ पर समुद्री तट पर है मोनोजाइट। सबसे ज़्यादा स्टोरेज क्षमता किसकी है? तो सबसे ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी है इनके अकॉर्डिंग हो जाएगी, ये आपकी पीबी हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए किलोबाइट है उससे ज़्यादा एमबी की होती है, फिर आपकी जीबी की, टीबी की और पीबी की जो ऑप्शन में था पेटाबाइट उसके ज़्यादा होती है, ईबी की एक्साबाइट, फिर जेटाबाइट, योटाबाइट, ये सभी स्टोरेज है कैपेसिटी।
एम एस एक्सेल में क्या होता है तो रो और कॉलम होते हैं, ये ऑप्शन में दिए गए थे। अब देख रहे थे दोस्तों 15 दिसंबर सेकंड शिफ्ट जो जूनियर स्टेनोग्राफर का एग्जाम हुआ है, इसमें कौन से जीके के सवाल पूछे गए। तो इन सभी कैंडिडेट का कार्तिक वर्मा, विहान टेलर, प्रियंका शत्रुघ्न, अभिनव कुमार का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल क्वेश्चन से वो सेंड किए हैं। पहला सवाल देखिए सेकंड शिफ्ट का सवाल नंबर इकतीसवां, 2019 क्रिकेट वर्ल्ड कप में कुल कितनी टीमों ने भाग लिया था? सभी को पता होगा 10 टीम ने भाग लिया है। कहाँ पर हुआ था? इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था। चैंपियन टीम थी इंग्लैंड, जो उनका प्रथम बार जीता है उन्होंने world cup. Runner up team रही है New Zealand. Player of the series Kane Williamson, सबसे ज़्यादा रन बनाए थे रोहित शर्मा ने 648 रन। अगला सवाल देखिए, जवाहरलाल नेहरू का प्रधानमंत्री टेन्योर पूछे आपको, तो प्रथम प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उनका कार्यकाल उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ तक रहा था। अगला सवाल, सी डब्ल्यू एच जो क्रियात्मक समूह है, फंक्शनल ग्रुप है, ये किससे संबंधित है? तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड से संबंधित है। और सी एच ओ एल्डिहाइड हो जाएगा, सी ओ है ये आपके रहता है कीटोन का है, एल्कोहल है ओ एच। अगला सवाल देखिए, which of the following is organic acid. तो ऑर्गेनिक एसिड की बात करूं, कार्बनिक अम्ल की बात करूं, तो इनके प्रमुख उदाहरण हैं वो कार्बोक्सिलिक एसिड हैं, सल्फोनिक एसिड हैं जो फ्रूट से मिलते हैं, lactic acid, acetic acid, formic, citric, oxalic, uric, malic, oxalic किसमें, टमाटर में। तो ये सभी आपकी कार्बनिक अम्लों के उदाहरण हो जाएंगे। ब्रेक लगाने पर सवारी आगे की ओर क्यों झुक जाती हैं? तो न्यूटन की गति के जो जड़त्व का नियम है वहां से सवाल पूछे गए हैं। तो न्यूटन की गति का प्रथम नियम है ब्रेक लगाने पर सवारी आगे की ओर झुक जाती है। न्यूटन की गति का तृतीय नियम कौन सा? तो क्रिया प्रतिक्रिया का है, जैसे कि बंदूक से गोली छोड़ते समय पीछे की ओर जो कंधे पर झटका लगता है, रॉकेट का आगे की ओर बढ़ना भी ये थर्ड नियम पर आधारित है। सेकंड नियम पर क्या आधारित है? तो गति का जो द्वितीय नियम है संवेग का नियम हो जाएगा, जैसे कि क्रिकेट के खिलाड़ी तेजी से आती हुई गेंद को जब कैच करते हैं तो हाथ को पीछे की ओर धकेलते हैं उसके संवेग को कम करने के लिए। एक बॉल को छत से गिराया जाता है तो उसकी ऊर्जा में क्या चेंजेज आएगा? फिर रिपीट हो गया सवाल, तो गतिज ऊर्जा में वृद्धि, स्थितिज ऊर्जा में कमी। Which comes first in food cycle, तो फूड साइकिल में सबसे पहले कौन सा स्तर आता है? तो सबसे पहले आता है स्वपोषी आता है, जो उत्पादक रहते हैं, जैसे कि पेड़ पौधे, घास हो गया, ये स्वपोषी हैं, खुद अपना भोजन बनाते हैं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल से। तो स्वपोषी सजीवों को खाद्य श्रृंखला में उत्पादक कहा जाता है, ये सबसे पहले आते हैं खाद्य श्रृंखला में। और उसके बाद आ जाएंगे आपके प्राथमिक उपभोक्ता, जो शाकाहारी होते हैं, मतलब जो घास हो गया, पेड़ पौधे हैं, उनसे भोजन ग्रहण करते हैं। द्वितीयक उपभोक्ता प्राथमिक से करेंगे तो ये मांसाहारी हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, वंदे मातरम की रचना किसने की? तो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वंदे मातरम की रचना की गई थी। उभयधर्मी ऑक्साइड आपको पूछा है, जो एल्यूमिनियम और जिंक ऑक्साइड है, बहुत बार एग्जाम में सवाल आता है। उभयधर्मी ऑक्साइड का मतलब जो अम्ल और क्षारक दोनों से रिएक्शन करके लवण और जल बनाते हैं, तो इसमें एल्यूमिनियम और जिंक ऑक्साइड प्रमुख रहते हैं।
एक आपकी रीजनिंग से इस टाइप से सवाल पूछा गया था, हैदराबाद है वो तेलंगाना की राजधानी, दिसपुर किसकी है? तो आप कहेंगे असम की। नेक्स्ट में देखिए, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस है। और 2020 में 5 जून को जो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया उसकी थीम थी बायोडाइवर्सिटी थी। इससे पहले 2019 में पर्यावरण दिवस की थीम थी एयर पोल्यूशन। नेक्स्ट में देखिए, अरावली रेंज है उसका शिखर बिंदु कौन सा है? हाईएस्ट पॉइंट, सर्वोच्च बिंदु है गुरु शिखर, जो कि अरावली रेंज का सर्वोच्च बिंदु, जिसकी हाइट है 5650 फीट या फिर मैं मीटर में कहूँ तो 1720 मीटर, जो माउंट आबू है वहाँ पर है गुरु शिखर, राजस्थान के सिरोही जिले में। Which disease caused by virus, तो कौन सी बीमारी वायरस जनित है? ऑप्शन पर आधारित, जहां पर ऑप्शन था आपके मम्स, तो मम्स एक वायरल डिजीज हो जाएगी। अन्य जो वायरल डिजीज है जिनकी ट्रिक है, रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई, यानी ये सभी डिजीज हैं वो वायरस से जनित रोग हैं। एक वर्ष में कुल माल और सेवाओं के योग से, मतलब आपको एक परिभाषा पूछी गई थी जिसमें जीडीपी, जीएनपी ये सभी ऑप्शन थे। तो जीडीपी का मतलब है एक वर्ष में एक राष्ट्र की भौगोलिक सीमा के भीतर सभी अंतिम उपभोग्य माल और सेवाओं का बाजार मूल्य जीडीपी। जीएनपी में यहाँ पर एक विशिष्ट देश के निवासियों के द्वारा, देश की सीमा के भीतर था जीडीपी, लेकिन विशिष्ट देश के निवासियों के द्वारा जो देश में या विदेश से एक वर्ष के समय के भीतर अंतिम रूप से उत्पादित कुल वस्तुओं और सेवाओं को मौद्रिक मूल्य को सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहा जाता है। और बाकी यहाँ पर मैं राष्ट्रीय आय की बात करूँ तो एक देश में एक वर्ष में देश भर में आर्थिक क्रियाओं से आय की कुल मात्रा को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। नेक्स्ट वन यहाँ पर which factor does not cause global warming, कौन सा फैक्टर है ग्लोबल वार्मिंग का कारण नहीं है? तो मैं बता दूं कौन से कारण है ग्लोबल वार्मिंग की। तो जीवाश्म ईंधन का दुरुपयोग ग्लोबल वार्मिंग, जो तापमान बढ़ रहा है पृथ्वी का, उनका कारण है। पेड़ों की कटाई है, प्रदूषण हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है, औद्योगिक क्रांति हो गई, रासायनिक उर्वरक वगैरह सभी ये कारण हैं। नेक्स्ट देखिए, पर्यावरण के लिए हानिकारक नहीं है, ये ऑप्शन दिए गए थे, इसमें हो जाएगा भू सुदर्शनीकरण पर्यावरण के लिए हानिकारक नहीं है। बाकी भूस्खलन, मरुस्थलीकरण, वन उन्मूलन ये सभी हानिकारक हैं। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर भारत में सबसे ज़्यादा प्रदूषण का कारण, ये सभी आपके ऑप्शन दिए गए थे। सबसे ज़्यादा प्रदूषण का कारण क्या है? सबसे बड़ा विंड फार्म जो पवन चक्की संयंत्र है वो कहाँ स्थापित है सबसे बड़ा? तो ये ऑप्शन थे, राजस्थान इसमें नहीं था, तो इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा आपकी मुप्पंदल विंड फार्म है जिसकी 1500 मेगावाट कन्याकुमारी तमिलनाडु में स्थित है। बाकी जैसलमेर का जो पवन चक्की है वो 1600 मेगावाट पावर का है। जो ऑप्शन में आपकी ये सभी थे तो यहाँ पर तमिलनाडु करेक्ट हो जाएगा और तमिलनाडु यहाँ पर लीडर है विंड पावर भारत में। अंग्रेजों ने राजाओं को सुरक्षा प्रदान करने के लिए कौन सी संधि की थी? तो ये सहायक संधि है जिसके जन्मदाता या सहायक संधि का जनक लॉर्ड वेलेजली को कहा जाता है। ये एक प्रकार की मैत्री संधि थी जिनका प्रयोग सत्रह सौ अट्ठानवे, अठारह तक जो उस समय गवर्नर जनरल रहे थे वेलेजली ने भारत के देशी राज्यों से संबंध स्थापित करने के लिए ये नीति अपनाई थी, सहायक संधि। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, श्रीलंका क्या है? ये रीजनिंग से सवाल पूछा गया था, इस टाइप से दिया गया था कि भारत क्या है, ऐसे था भारत है प्रायद्वीप, तो श्रीलंका क्या है? तो श्रीलंका में हो जाएगा द्वीप, जो चारों ओर से जल से घिरा रहता है वो द्वीप कहलाता है, आइलैंड कहलाता है। और प्रायद्वीप कौन सा होता है? जो तीन तरफ से जल, एक ओर से स्थल से है, जैसे भारत है प्रायद्वीप। किस फेस्टिवल को 2019 में Guinness book of world record में शामिल किया गया है? तो ये सवाल पूछा गया, तो इसमें फेस्टिवल हो जाएगा प्रयागराज कुंभ मेला 2019 में इन्होंने एक Guinness book of world record बनाया है, जो सबसे ज़्यादा भीड़ एकत्र करने, सबसे बड़े स्वच्छता अभियान और सार्वजनिक स्थल पर सबसे बड़े चित्रकला कार्यक्रम के आयोजन करने हेतु। और यहाँ पर एक और फैक्ट बता दूं, यूनेस्को ने 7 दिसंबर 2017 को भारत के कुंभ मेले को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर के रूप में मान्यता दी है। तो टोटल अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर कितनी है भारत की यूनेस्को के द्वारा, आप कमेंट करके इसका आंसर ज़रूर बताना। बंगाली भाषा का प्रथम उपन्यास के रचनाकार, तो एग्जैक्ट ये क्या सवाल था, ये अस्पष्ट सवाल है, स्टूडेंट नहीं बता पा रहे हैं। कुछ स्टूडेंट ने इस प्रकार बताया कि अंगुली बीबी नाय पुस्तक है, ये किसकी कहानी, तो ये पुस्तक मिली ही नहीं मेरे को, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित कहानी का वर्णन है किसका किया गया है, तो एग्जैक्ट क्या सवाल था इसमें नहीं मिला है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर संपत्ति को समान रूप में वितरण के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? संविधान की जो प्रस्तावना में टर्म है, शब्द है, उनकी परिभाषा आपको पता होना चाहिए। जैसे कि समाजवादी, इसका सही आंसर हो जाएगा। समाजवादी शब्द का अर्थ संविधान में इस प्रकार है कि ऐसी संरचना जिसमें उत्पादन के मुख्य साधन पूंजी, जमीन, संपत्ति आदि पर सार्वजनिक स्वामित्व या नियंत्रण के साथ वितरण में समतुल्य सामंजस्य हो, तो ये समाजवादी हो जाएगा। बाकी एक और टर्म संप्रभुता की बात करूं, इसका मतलब है भारत न तो किसी अन्य देश पर निर्भर है और न ही किसी अन्य देश का डोमिनियन है और इसके ऊपर कोई भी शक्ति नहीं है, ये संप्रभुता हो जाती है। एक आपके सवाल इस टाइप से था कि पशु और पौधों में वसा का हाइड्रोलिसिस करना क्या कहलाता है, जिन भी कैंडिडेट को पता है कमेंट कर देना। त्वरण पर एक आधारित आपके न्यूमेरिकल पूछा गया था। फिर एक पूछा गया था कि जब वेब पेज को ओपन करते हैं तो सबसे पहले पेज होता है वो होता है home page. Control plus C से क्या होता है, कॉपी होता है। यूनिवैक की full form universal automatic computer है। रोम की पूछी थी तो रीड ओनली मेमोरी हो जाएगी। एम आई सी आर की बात करूं तो ये magnetic ink character recognition technology है। कीबोर्ड एंड माउस, तो कीबोर्ड और माउस किस प्रकार के डिवाइस है, इनपुट डिवाइस हो जाएंगे। अब देख लेते हैं दोस्तों 16 दिसंबर के मैंने कहा फर्स्ट शिफ्ट के मेरे को सवाल नहीं मिले हैं, सेकंड शिफ्ट के जो रियल सवाल मिले वो मैं आपको बता देता हूं। और जो कैंडिडेट ने भेजे हैं प्रकाश यादव ने, इनका एग्जाम था हेड कुक का, तो इनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो देख लेते हैं इसमें पूछेगी जीके के सवाल। तो सवाल देखिए, अक्टूबर 2020 तक कौन minister of state finance and corporate affairs के मंत्री रहे हैं? राज्य मंत्री की बात करें तो राज्य वित्त मंत्री हैं श्री अनुराग सिंह ठाकुर हैं। और वित्त मंत्री कौन है? श्रीमती निर्मला सीतारमण।
मिनरल्स आर सिंपल एंड, तो मिनरल्स होते हैं वो क्या होते हैं, कंपाउंड्स होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं या फिर इनऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। तो मिनरल्स हैं वो आपके इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, ये पूछा गया था। नेक्स्ट वन देखिए, जो कुआँ है, वेल है, उनसे बाल्टी अपन खींचते हैं, लिफ्ट करते हैं, तो वहाँ पर किस प्रकार का वर्क डन होगा, किया गया कार्य कैसा होगा। तो ऑप्शन में नेगेटिव पॉजिटिव करके दिए गए थे और साथ साथ दिए गए थे, मतलब जो किया गया कार्य पॉजिटिव होगा और ग्रेविटेशनल फोर्स नेगेटिव होगा, या फिर ग्रेविटेशनल पॉजिटिव किया गया कार्य नेगेटिव, इस टाइप से ऑप्शन घुमा के दिए गए थे। तो बाल्टी लिफ्ट करने पर जो कार्य होगा, कार्य मतलब अपन क्या, बाल्टी लिफ्ट कर रहे हैं, ऊपर की ओर खींच रहे हैं, तो जिस दिशा में बल लग रहा है उसी दिशा में कार्य हो रहा है, तो कार्य क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो कार्य अपना पॉजिटिव होगा जो बाल्टी अपन लिफ्ट करेंगे, और जो ग्रेविटेशनल फोर्स रहेगा उसके द्वारा किया गया कार्य नेगेटिव होगा, क्योंकि आपको पता बाल्टी ऊपर की ओर खींच रहे हैं, कार्य ऊपर की ओर हो रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल विपरीत दिशा में लग रहा है, मतलब कार्य नेगेटिव हो जाएगा। जो ग्रेविटेशनल फोर्स के द्वारा किया गया कार्य नेगेटिव, और जो मेन व्यक्ति लिफ्ट कर रहा है बकेट को, बकेट को, बाल्टी को, उसके द्वारा किया गया कार्य पॉजिटिव। अगला सवाल देखिए, एस ए आई, इसका नाम चेंज किया गया था 2018 में, जो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है वो नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है, तो 4 जुलाई 2018 को ये बदलाव हुआ है। तो करंट अफेयर्स 18 के भी यहाँ पर पूछे गए इस शिफ्ट में। तो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नाम बदल कर कर दिया गया है दोस्तों, स्पोर्ट्स इंडिया कर दिया गया है। अगला सवाल देखिए, किस भारतीय रेसलर को स्पेशल फाइट के लिए 2019 में New York City United State बुलाया गया था, तो वो है बजरंग पूनिया। ऐसे पहले भारतीय पहलवान हैं बजरंग पूनिया, जिन्हें अमेरिका के न्यूयॉर्क के आइकॉनिक मेडिसन स्क्वायर गार्डन में 6 मई 2019 को होने वाली एक स्पेशल फाइट के लिए अमेरिकी कुश्ती संस्था के द्वारा आमंत्रित किया गया था। नेक्स्ट वन देखिए, which metal can not be extracted from the carbon reduction process, कौन सा धातु कार्बन रिडक्शन से प्राप्त नहीं किया जा सकता है। तो ऑप्शन पर आधारित है, ऑप्शन नहीं मिले, मैं आपको बता देता हूँ कौन सी धातु रिडक्ट यहाँ पर प्राप्त किए जा सकते हैं जो ऑक्साइड रहती है, कार्बन रिडक्शन से धातुओं को अलग करने की प्रक्रिया है धातु ऑक्साइड से। तो इसमें उच्च सक्रियता श्रेणी की धातु को रिडक्ट नहीं रिड्यूस नहीं कर सकते अपन, मतलब उच्च सक्रियता श्रेणी की धातुएं कौन सी हो जाएगी, तो आप कहेंगे ये सभी धातुएं आप श्रेणी देख सकते हो, सक्रियता श्रेणी, तो पोटेशियम है, सोडियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, ये उच्च सक्रियता ऊपर वाले जो भी एलिमेंट हैं उनको पृथक नहीं कर सकते हैं, प्राप्त नहीं कर सकते हैं कार्बन रिडक्शन प्रोसेस से। और जो नीचे वाले धातु जितने भी हैं, जैसे कि आपके आयरन को कर सकते हैं, जिंक को कर सकते हैं, हाइड्रोजन, कॉपर, मरकरी, चांदी, ओरम, गोल्ड वगैरह, इन सभी को इस प्रक्रिया से जो कार्बन रिडक्शन है इनसे अलग प्राप्त किया जा सकता है। तो आपके था कौन सा नहीं किया जा सकता, जहां पर ऑप्शन में शायद इस प्रकार से होगा पोटेशियम, सोडियम, इनमें से कोई होगा तो वो इनको अपन नहीं कर सकते, बाकी आयरन को कर सकते हैं, zinc, iron, copper, silver, gold को अलग किया जा सकता है। नेक्स्ट वन देखिए यहाँ पर सवाल नंबर उनहत्तर, उत्तल लेंस से कौन सा नेत्र दोष सही होता है? जो कॉन्वेक्स लेंस रहता है उत्तल लेंस, उनसे जो सही नेत्र दोष होता है वो है मायोपिया, निकट दृष्टि दोष हो जाएगा। तो निकट दृष्टि दोष है वो आपकी मायोपिया है, ये तो अवतल लेंस है, सॉरी उत्तल तो आपकी दूरदृष्टि दोष हो जाएगा उद्दो। तो दूरदृष्टि दोष जिसे हाइपरोपिया बोला जाता है, इसको सही करने के लिए वो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अवतल जो कॉनकेव लेंस है इनसे ठीक होता है निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष में मतलब निकट की वस्तु स्पष्ट होगी, दूर की अस्पष्ट होगी, तो मायोपिया से उसको रोग का नाम मायोपिया है और अवतल लेंस से ठीक किया जाता है। और जो दूरदृष्टि दोष है हाइपरोपिया, इसको उत्तल लेंस कॉन्वेक्स लेंस से ठीक कर सकते हैं, दूर की वस्तु साफ और निकट की अस्पष्ट। अवतल लेंस में फोकल लेंथ आपको दी गई थी और उसकी पावर पूछा था, लेंस की शक्ति आपको पूछी थी, तो काफ़ी इजी सवाल था। और इसमें थोड़ा सा लेंस की यहाँ पर जो पावर लेंस की फोकल लेंथ दी गई है वो 200 सेंटीमीटर दी गई है। तो विशेषकर ध्यान में रखना है कि जो लेंस की शक्ति ज्ञात करने का फॉर्मूला है P बराबर वन बटा एफ है, तो F यहाँ पर आपको याद में रखना है कि मीटर में होना चाहिए, किसमें, मीटर में वैल्यू होनी चाहिए। और क्वेश्चन में आपके सेंटीमीटर दिए हैं तो इसको सबसे पहले आपको मीटर में कन्वर्ट करना है। जैसे ही एग्जाम में आ जाए सेंटीमीटर, सीधा मीटर में कन्वर्ट कीजिए। तो यहाँ पर P बराबर हो जाएगा एक बटा एफ कितना है 200 सेंटीमीटर है, इसको मैं मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो किसका भाग दूंगा, आप कहेंगे 100 का भाग दीजिए, तो ये हो जाएगा आपके 2 मीटर, तो एक बटा दो डायोप्टर हो जाएगा, या फिर कहूँ जीरो पॉइंट पाँच डायोप्टर। लेकिन ऑप्शन में माइनस प्लस सिंबल से भी आपको पूछा रहा होगा कि माइनस जीरो पॉइंट पाँच प्लस जीरो पॉइंट पाँच, तो आपको हमेशा ध्यान में रखना है यूपी, क्या याद में रखना है यूपी, यू का मतलब उत्तल, पी का मतलब पॉजिटिव। उत्तल लेंस का आ जाए फोकल लेंथ की या फिर पावर की तो वो पॉजिटिव होगी, और अवतल लेंस का पूछ लें तो उसका उल्टा नेगेटिव हो जाएगा। इसमें किसका पूछा गया, अवतल लेंस का पूछा गया है, उत्तल तो नहीं है, उत्तल होता तो पी कर देते यूपी आप, और अवतल का है तो आपको आंसर में माइनस करना है, तो माइनस जीरो पॉइंट पाँच डायोप्टर। एक आपके सवाल था मैग्नेटिक इफेक्ट से, जो करंट से न्यूमेरिकल पूछा गया था, एग्जैक्ट क्या सवाल क्या वैल्यू थी वो नहीं मिले, लेकिन यहाँ पर इस टाइप से एक सवाल पूछा गया था। अब दोस्तों देख लेते हैं 17 दिसंबर को जो प्रथम पारी में जूनियर ट्रांसलेटर का एग्जाम हुआ था हिंदी का, वो पदम सिंह ने ये रियल और ऑथेंटिक सवाल भेजे थे, इनका बहुत बहुत धन्यवाद। देख लेते हैं 17 दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट। लोकटक झील कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है और झील पर सबसे बड़ा तैरता हुआ द्वीप भी है केबुल लामझाऊ द्वीप, बहुत बार पूछा जाता है तो किस झील पर है? लोकटक झील में कहाँ पर है? मणिपुर में। उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीट कितनी है? तो 80 है। लोकसभा सीट के ट्रिक से, राज्यसभा सीट के ट्रिक से एक मैंने डेडिकेटेड अलग से वीडियो बनाया है, वो आप ज़रूर देखना, आप कंफ्यूज नहीं होंगे कौन से स्टेट की लोकसभा और राज्यसभा सीट कितनी है। तो चैनल पर पड़ा है वीडियो, अभी डाला है। तो उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीट है और उत्तर प्रदेश में राज्यसभा सीट कितनी है? 31 है। और फिर मैं बात करूँ विधान परिषद की तो 100 है और विधानसभा की 403 सीट है। 5 जून 2019 को ministry of environment and forest climate change के द्वारा वायु प्रदूषण संबंधित जागरूकता बढ़ाने हेतु कौन सा गाना लॉन्च किया गया था?
ये आपके सवाल 17 दिसंबर के फर्स्ट शिफ्ट में पूछा हुआ सवाल है और मैंने इसको टेलीग्राम पर सवाल का पोल भी कराया था। बहुत से कैंडिडेट ने गलत आंसर दिया था, लगभग 23% कैंडिडेट ने सही आंसर इसका किया था। तो आपको याद रखना है हवा आने दे, तो 5 जून 2019, 5 जून क्या है तो वो है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इससे पहले ये गाना रिलीज हुआ था 30 मई को हुआ था शायद। तो विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर जो ministry of environment forest climate change के द्वारा वायु प्रदूषण संबंधित जागरूकता बढ़ाने के लिए जो गाना लॉन्च किया गया है हवा आने दे, जिसमें अक्षय कुमार फीचर किए गए थे। तो ये जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2020 की थीम थी टाइम फॉर नेचर, तो इस गाने का नाम पूछा था, हवा आने दे हो जाएगा। और ये 2020 में जो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है इसकी थीम क्या है, टाइम फॉर नेचर। इससे पहले 2019 में एयर पोल्यूशन थीम थी, पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। अगला सवाल देखिए, विनायक दामोदर दास सावरकर, जो वीर सावरकर के द्वारा अठारह सौ सत्तावन विद्रोह पर लिखित पुस्तक कौन सी है, तो ये है the Indian war of independence हो जाएगी, जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर लिखित विनायक दामोदर सावरकर के द्वारा पुस्तक है, जो प्रथम बार पब्लिश हुई थी 1909 में, द इंडियन वार इंडिपेंडेंस इसकी पुस्तक का नाम हो जाएगा। स्थायी बंदोबस्त बंगाल में किन के मध्य, इससे पहले पूछा गया किन्होंने किया था इसको लागू, तो कॉर्नवालिस ने किया था। किन के मध्य है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जमींदारों के मध्य एक स्थायी व्यवस्था हेतु समझौता हुआ था कर वसूलने से संबंधित 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को। वैन की फुल फॉर्म पूछी तो वाइड एरिया नेटवर्क है। मैंने बताया इसमें अलग अलग कैटेगरी के एग्जाम हुए, लगभग 10 के आसपास कैटेगरी, तो सभी में अलग अलग टाइप से, किसी में कंप्यूटर था किसी में नहीं था। फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में किसका प्रयोग किया जाता है, तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब का, सेकंड में ट्रांजिस्टर का, थर्ड में आईसी का, फिर चौथे में माइक्रो प्रोसेसर का, उसके बाद यूएलएसआई वीएलएसआई। हरिजन सेवक संघ की स्थापना किन के द्वारा की गई है, तो ये महात्मा गांधी के द्वारा 1932 को। ये सवाल रिपीट किया जा रहा है। हरिजन सेवक संघ की स्थापना टीसीएस कंपनी एसएससी में पूछा हुआ सवाल है बहुत बार। इसकी स्थापना महात्मा गांधी ने 1932 में की थी। हरिजन सेवक संघ की स्थापना 30 सितंबर 1932 को एक अखिल भारतीय संगठन के रूप में हुई थी। पहले इसका नाम अलग था, अखिल भारतीय संगठन था फिर, और इस संगठन का नाम है वो अस्पृश्यता निवारण संघ रखा गया, जिसे 13 सितंबर 1933 को हरिजन सेवक संघ नाम ये चेंज हुआ है। प्रथम अध्यक्ष थे घनश्याम दास बिरला, जो उद्योगपति सचिव थे अमृतलाल विठल दास ठक्कर। नेक्स्ट देखिए, रिसाइकल बिन का उपयोग जो कंप्यूटर में किया जाता है, जो अपन डिलीट कर देते हैं फाइल फोल्डर वगैरह, उसको वापस अपन रिस्टोर कर सकते हैं। 2023 का समर ओलंपिक गेम्स किस देश में, तो इस टाइप से ये एग्जैक्ट सवाल क्या था, 2023 में कौन से गेम्स हैं ओलंपिक की। भारत में प्रथम सीमेंट प्लांट कब लगाया गया, तो भारत में जो प्रथम सीमेंट प्लांट लगाया गया था वो 1904 में लगाया गया था तमिलनाडु चेन्नई में। तो first cement plant was set up in India in nineteen फोर चेन्नई में लगाया गया था, स्थापित किया गया था। अब देख लेते हैं दोस्तों 17 दिसंबर सेकेंड शिफ्ट का जो एग्जाम था, फिंगरप्रिंट एग्जामिनर का एग्जाम था। स्पेशल thanks यहाँ पर अनूप मौर्य और रोहित को, जिन्होंने ये रियल क्वेश्चन सेंड किए हैं। 17 दिसंबर सेकेंड शिफ्ट जो फिंगरप्रिंट एग्जामिनर कैटेगरी का एग्जाम था ये। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? सवाल एग्जैक्ट ये पूछा गया था इसमें कि 1915 में गांधी जी किस देश से भारत लौटे थे? तो वो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, 9 जनवरी 1915 को लौटे थे, याद रखना है। इसीलिए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। सबसे पहले ये 2003 में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था 9 जनवरी को, क्योंकि इसी दिन 9 जनवरी को 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। बीसीजी की फुल फॉर्म पूछी गई है, तो ये जो बीसीजी की वैक्सीन है बेसिल कैलमेट ग्वेरिन, इसकी फुल फॉर्म है, टीबी की एक वैक्सीन हो जाएगी। प्राथमिक उपभोक्ता कौन होते हैं? तो प्राथमिक उपभोक्ता सभी शाकाहारी जंतु प्रथम श्रेणी के, तो प्रथम श्रेणी के जो फर्स्ट लेवल के पोषण स्तर हैं उसमें प्राथमिक उपभोक्ता है वो सभी शाकाहारी जंतु होते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं बता दूं, ये आपके घास, टिड्डा, मेंढक, सांप, ये खाद्य श्रृंखला है। इसमें सबसे पहले होगा उत्पादक, जो कि इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ, स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ये उत्पादक पेड़ पौधे घास हो गया। उसके बाद उनको जो खाएंगे उत्पादक को, जैसे पेड़ पौधों को, घास को, वो प्राथमिक उपभोक्ता जो शाकाहारी होते हैं, क्योंकि पेड़ पौधे शाकाहारी हैं, इनको खाने पर। और फिर द्वितीयक उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता को खाएंगे, तो ये तो मांसाहारी हो जाएंगे, तृतीयक उपभोक्ता, चतुर्थ उपभोक्ता। जैसे एग्जाम्पल की बात करूँ तो घास को कौन खाएगा? टिड्डा। घास आपके स्वपोषी, इसको टिड्डा खा रहा है तो शाकाहारी, फिर टिड्डे को मेंढक खाएगा, मेंढक को सांप, सांप को मोर, तो मोर यहाँ पर चतुर्थ उपभोक्ता हो जाएगा। यदि मैं वन पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला की बात करूं तो पादप को हिरण, हिरण को भेड़िया, भेड़िए को शेर है। तो इस प्रकार ये खाद्य श्रृंखला चलती है। पूछा था प्राथमिक उपभोक्ता है वो शाकाहारी होते हैं जो भी भोजन पेड़ पौधों से ग्रहण करते हैं। फर्स्ट वुमेन क्रिकेट की बुक का नाम इस प्रकार से एक अस्पष्ट सवाल यहाँ पर, क्योंकि किस कौन सी बुक्स पूछी थी ये स्टूडेंट नहीं बताया, तो इतना ये जो सेम मैंने यहाँ पर बता दिया है। और यहाँ यदि ये करंट अफेयर से सवाल बना है, 2018 की एक बुक्स थी, भारत में महिला क्रिकेट के इतिहास पर आधारित एक किताब थी, the fire burns blue a history of women cricket in India, जो 13 नवंबर 2018 को लॉन्च हुई थी। तो इससे यदि सवाल पूछे गए तो ये बुक्स हैं the fire burns blue a history of women cricket in India, और इसे खेल पत्रकारों करुणव केशव और सिद्धांत पाठक ने मिलकर लिखा है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो 3 फेब 1928 को साइमन कमीशन भारत पहुंचा था। कब आया था? 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन भारत आया था। इससे पहले इसका गठन हुआ था साइमन आयोग के द्वारा। 7 ब्रिटिश सांसदों का समूह था जिसका गठन 8 नवंबर 1927 को भारत में संवैधानिक सुधार के अध्ययन के लिए किया गया था। इसका प्रमुख कार्य की बात करें तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार है, उसकी जांच करना प्रमुख कार्य था। इसे साइमन कमीशन अध्यक्ष पर जॉन साइमन के नाम पर रखा गया। इसका नाम जो 1928 में भारत पहुंचा था।
चाकू से काटी जाने वाली धातु कौन सी है? सोडियम हो जाएगी। अगला सवाल देखिए 2022 में एशियन गेम्स कहाँ पर आयोजित होने वाले हैं? जो उन्नीसवां एशियन गेम्स होंगे 2022 में, ये चाइना में होंगे, हांगझाऊ झेजियांग चाइना में होंगे। इससे पहले 2018 के एशियन गेम्स कहाँ पर हुए थे? जकार्ता, पालेमबंग, इंडोनेशिया में आयोजित किए गए थे। घनत्व का आपको फॉर्मूला पूछा था, डेंसिटी है ये हो जाएगा आपके द्रव्यमान बट्टा आयतन हो जाता है, तो द्रव्यमान बट्टा आयतन घनत्व का फॉर्मूला। अगला सवाल देखिए, UN champion of the earth award 2018 किस भारतीय को दिया गया है? तो नरेंद्र मोदी को मिला है पॉलिसी लीडरशिप हेतु। United Nation champion of the earth award 2018 में नरेंद्र मोदी को दिया जा चुका है और साथ ही साथ 2018 में इन सभी को ये अवार्ड दिया गया है और 2019 में इनको मिला है। सबसे पहले 2005 में ये अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट सवाल देखिए, गरीबों से संबंधित एक समिति का नाम पूछा था, एग्जैक्ट क्या सवाल था पता नहीं, लेकिन मैं आपको बता दूं गरीबी रेखा निर्धारण से जुड़ी हुई जो समितियां हैं उसमें आपकी अलग समिति उन्नीस सौ उन्यासी है, फिर आपकी लकड़ावाला समिति है, तेंदुलकर समिति है, रंगराजन समिति, ये सभी गरीबी रेखा निर्धारण करने वाली समितियां हो जाएगी। कौन सी सदिश या अदिश राशि है? तो जो भी पूछा मैं अदिश राशि की बात करूँ तो ऊर्जा हो गई, कार्य हो गया, फिर समय, आयतन, द्रव्यमान, ताप, चाल, विद्युत धारा भी अदिश है, दाब, दूरी, ये अदिश राशियाँ हो जाएगी। सदिश राशियाँ हैं जिसमें दिशा के साथ परिमाण भी होता है, उसमें विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, संवेग है, चुंबकीय आघूर्ण, चाल प्रवणता, ताप प्रवणता, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, विद्युत धारा घनत्व। देखिए विद्युत धारा है अदिश है और विद्युत धारा घनत्व है सदिश। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर अंडमान और निकोबार द्वीप किस महासागर में है? तो ये बंगाल की खाड़ी में है, जो कि इंडियन ओशियन में आ जाएंगे, हिंद महासागर में। नेक्स्ट में देखिए, बौद्धिक संपदा अधिकार में संशोधन किस वर्ष किया गया है? तो दोस्तों ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं, जिसमें देखिए जैसे कि आपकी हो जाए बौद्धिक संपदा में कौन सी आ जाती है, जो कॉपीराइट हो गया, ट्रेडमार्क्स हो गया, जीआई टैग वगैरह, ये सभी बौद्धिक संपदा अधिकार हैं। जो भी आपको आविष्कार कर रहे हो किसी चीज़ की को, वो सभी बौद्धिक संपदा अधिकार के तहत है, वो संरक्षित रहते हैं, मतलब आपके द्वारा वो राइट्स है उसमें। और भारत में यहाँ पर आपको पूछा है बौद्धिक संपदा अधिकार में संशोधन कब किया है। सबसे पहले ये जो पेटेंट और डिजाइन एक्ट बनाया गया था वो 1911 में आया था। भारत में सर्वप्रथम वर्ष 1911 में भारतीय पेटेंट और डिजाइन एक्ट बनाया गया था। और स्वतंत्रता के बाद 1970 में पेटेंट अधिनियम बना और इसे वर्ष 1972 में पेटेंट अधिनियम को लागू किया गया है। संशोधन की बात करूं तो संशोधन इसमें 26 मार्च 1999 को पेटेंट अधिनियम में संशोधन हुआ था, 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को जो प्रभावी हुआ था। और फिर मैं बात करूं इस अधिनियम में पेटेंट अधिनियम 2002 में भी संशोधन हुआ है, 2005 में भी संशोधन किया गया है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर इनर्शिया जो जड़त्व है उस पर आधारित एक उदाहरण था, इससे पहले भी अपन कवर कर चुके हैं। जब वाहन पर ब्रेक लगाते तो एकाएक उसमें बैठा यात्री आगे की ओर झुक जाता है। ये जड़त्व का गति का जो प्रथम नियम है न्यूटन का, उसका उदाहरण हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, when baking soda mixed up with lemon water what happens. मतलब लेमन वाटर में क्या होता है, साइट्रिक एसिड होता है, उसके साथ बेकिंग सोडा का मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट मिक्स करेंगे तो क्या होगा, उसमें एक तो सी ओ टू गैस निकल जाएगी और सोडियम सिट्रेट है, इनका उत्पादन होगा, ये बबल्स के रूप में निकलती हैं। तो ये आपके हो जाएगा साइट्रिक एसिड और इसके साथ सोडियम बाइकार्बोनेट, और यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा सोडियम सिट्रेट है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जल। अगला सवाल देखिए, डीपीटी या फिर इसे डीटीपी बोला जाता है, ये वैक्सीन, इसका प्रयोग कौन सी बीमारियों के इलाज के लिए होता है? तो तीन संक्रामक रोग हैं, इनके खिलाफ ये टीका है, एक वर्ग रहता है तीनों रोगों का। तो ये तीन रोग कौन से, डिप्थीरिया डी, और फिर आपकी पी का मतलब है पर्टुसिस जो कुकर खांसी रहती है, और फिर यहाँ पर पी टी की बात करूँ तो टिटनस। और अगला सवाल देखिए, एक क्वेश्चन था एनिमल्स कौन सी किंगडम से, जगत से बिलोंग करते हैं, तो एग्जैक्ट क्या सवाल था पता नहीं, लेकिन ये सभी ऑप्शन दिए गए थे, एनिमल का नाम दिया गया था, ये कौन से किंगडम से बिलोंग करते हैं। तो मैं एक एक एग्जांपल आपको बता देता हूँ। जैसे कि पोरीफेरा की बात करूँ, ये सभी बहुकोशिक की मल्टी सेलुलर नॉन कॉर्डेटा हैं, जिसमें मेरुरज्जु नहीं रहती हैं, तो पोरीफेरा है, उसमें स्पंज आ जाते हैं, हाइड्रा सिलेंट्रेटा है, फीताकृमि, फिर प्लेटी हेलमंथीज हैं। और एस्केरिस की बात करूँ तो एस के हेलमंथीज हो जाएगा। और एनिलिडा है, इसके उदाहरण में केंचुआ है, जोंक है, आर्थ्रोपोडा में काकरोच हो जाएगा, मच्छर हो जाएगा। मोलस्का में बहुत बार पूछा जाता है, घोंघा किसका है, ऑक्टोपस किसका, मोलस्का का इकाइनोडर्मेटा में तारा मछली वगैरह। और अब देखिए क्वेश्चन नंबर 100, ये था first session of Indian National Congress कहाँ पर किस वर्ष आयोजित हुआ था? तो ये अट्ठारह सौ पिचासी में हुआ था, 28 से 30 दिसंबर अट्ठारह सौ पिचासी को प्रथम जो सेशन बॉम्बे में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? वोमेश चंद्र बनर्जी। नेक्स्ट वन देखिए यहाँ पर, which article provides for election commission in our constitution. संविधान में जो निर्वाचन आयोग है वो किस आर्टिकल में उल्लेखित है? तो आर्टिकल 324 में निर्वाचन आयोग की शक्तियों का वर्णन है। मौलिक कर्तव्य संविधान के किस आर्टिकल में उल्लेखित है? जो मौलिक फंडामेंटल ड्यूटीज है वो आर्टिकल इक्यावन क, इक्यावन ए के अंदर, भाग की बात करें तो चार ए में है। और कब ये किस संशोधन के तहत इसको ऐड किया गया था? तो ये संशोधन है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर वाला, जो कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर, बहुत बार पूछा गया किस समिति के कहने पर, तो कौन सी समिति थी? तो ये थी सरदार स्वर्ण सिंह समिति। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। मौलिक कर्तव्य आर्टिकल इक्यावन ए भाग चार ए के तहत ऐड किया गया है। संविधान है वो रशिया से लिया गया है ये। अगला सवाल देखिए, in which year noise is included as a air pollution. तो मतलब जो वायु प्रदूषक के रूप में ध्वनि प्रदूषकों को कब शामिल किया गया है, कौन से संविधान कौन से यहाँ पर एक्ट के संशोधन के तहत हुआ है? तो आपको पता होना चाहिए वायु प्रदूषण निवारण अधिनियम कब बनाया गया था, उन्नीस सौ इक्यासी में बनाया गया था और उसमें एक संशोधन किया गया है उन्नीस सौ सतासी में, और इसी संशोधन के तहत जो वायु प्रदूषण है उसको ध्वनि प्रदूषण में शामिल किया गया है। तो उन्नीस सौ सतासी में ये शामिल किया गया है। नॉइज़ पॉल्यूशन है, इसे साउंड पॉल्यूशन भी अपन बोल सकते हैं। ये वायु प्रदूषण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी में सन उन्नीस सौ सतासी में संशोधन करते हुए इसमें ध्वनि प्रदूषकों को वायु प्रदूषकों की परिभाषा के अंतर्गत शामिल किया गया है। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर सभी सवाल आपके कंप्लीट हो चुके हैं। 103 जीके के सवाल बता दिए हैं। अब कुछ जो स्टूडेंट इस टाइप से बताए हैं, मैथ्स के सवाल हैं, तो ये सभी आपके रियल और ऑथेंटिक सवाल जो मिनिस्ट्रियल एंड Isolated कैटेगरी के अलग अलग कैटेगरी के एग्जाम हुए हैं और मैंने प्रूफ सहित आपको बता दिया है। PDF फाइल आपको सेम एज it is ये 110 क्वेश्चंस की लगभग टेलीग्राम चैनल पर जल्द अवेलेबल हो जाएगी, तो ज़रूर जुड़ जाना। जो भी एनटीपीसी वगैरह के एग्जाम कंटिन्यू होंगे वहाँ पर जो रियल क्वेश्चन है उनकी PDF वहाँ पर मिल जाएगी, तो टेलीग्राम से जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अनअकैडमी पर जो भी कोर्सेज हैं 21 दिसंबर से कंटिन्यू हो रहे हैं, नए बैच हैं, तो 31 दिसंबर से पहले आप ज्वाइन कर लेना। TTGK कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आपको दस परसेंटेज का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, उसके बाद फी बढ़ा दी जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों।